ओके दोस्तों, तो इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में first T twenty international match खेले जाने वाला है seat unique riverside Chester le Street England के वेन्यू पे। और दोस्तों दोनों टीमों की अगर मैं हेड टू हेड परफॉर्मेंस की बात करूं तो दोनों टीमों में दोस्तों आज तक 23 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से कि 14 मैच इंग्लैंड ने विन किया है और न्यूजीलैंड ने 8 मैच विन किया है। तो अगर आप लोग हिस्ट्री देखोगे ना तो इंग्लैंड की टीम का पलड़ा हमेशा से भारी रहता है न्यूजीलैंड के ऊपर। लेकिन आज की इस मैच पे क्या होने वाला है और कैसे आप लोग अपने लिए फैंटेसी की एक जबरदस्त टीम बना सकते हो, आज के इस वीडियो पे यही सब हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को कोशिश कीजिएगा शुरू से लेकर एंड तक देखो और वीडियो के एंड पे दोस्तों आप लोगों के साथ अपनी पर्सनल टीम भी डिस्कस करूंगा, तो टीम को भी देखिएगा, कैप्टन वाइस कैप्टन के कंटेंडर भी बताऊंगा और लॉजिकली वीडियो पे आप लोगों ने कैसे अपने लिए टीम बनाना है उस बात को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं वेन्यू रिकॉर्ड को, जहां पर कि ये मैच खेले जाने वाला है। ओके दोस्तों, अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर काफी पुराने मैचेस खेले गए हैं और लास्ट पांच छह साल से इस वेन्यू पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच नहीं हुए हैं। अगर आप लोग देखोगे यहां पर इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच में 2012 पे मैचेस खेले गए थे। इंग्लैंड की टीम ने 118 रन बनाए थे और साउथ अफ्रीका की टीम ने उस रन को चेस कर लिया था। सात विकेट फर्स्ट इनिंग्स में गिरे थे, जिसमें दो विकेट पेसर को मिले थे, चार विकेट स्पिनर को मिले थे। सेकेंड इनिंग्स में तीन विकेट गिरे थे, तीनों विकेट यहां पर पेसर को मिले थे। जो सेकंड मैच दोस्तों यहां पर खेला गया वो खेला गया था इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। इंग्लैंड की टीम ने यहां पर बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक रन बनाए थे पांच विकेट के नुकसान पे। पांच विकेट पे दोस्तों दो विकेट पेसर को थे, तीन विकेट स्पिनर को थे और ऑस्ट्रेलिया की टीम जब इस रन को चेस करने आई तो सिर्फ एक सौ अड़सठ रन बना पाई और उसके नौ विकेट गिरे थे। इन नौ विकेट पे दोस्तों पांच विकेट पेसर के थे और तीन विकेट यहां पर स्पिनर के थे। और जो सबसे रीसेंट मैच दोस्तों इस वेन्यू पे खेला गया वो खेला गया इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच में, जो कि 2017 पे खेला गया था। यहां पर वेस्ट इंडीज के टीम ने 176 रन बनाए थे <clears throat> नौ विकेट के नुकसान पे। इन नौ विकेट्स पे पांच विकेट पेसर को मिले थे, तीन विकेट स्पिनर को मिले थे और इंग्लैंड की टीम दोस्तों जब इस रन को चेस करने आई तो 155 रन पर ही ऑल आउट हो गई, जिसमें सात विकेट पेसर ने निकाले थे और तीन विकेट यहां पर स्पिनर ने निकाले थे। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आप लोग देखोगे इस वेन्यू पे ना तो विकेट्स निकलते हैं और अगर आप लोग देखोगे रीसेंट मैच के अगर रिकॉर्ड को देखोगे तो पेसर को भी यहां पर विकेट्स मिल रहे हैं, स्पिनर को भी यहां पर विकेट्स मिल रहे हैं और रन भी ऑन एन एवरेज ठीक ठाक बन रहे हैं। तो एक एवरेज सा वेन्यू है दोस्तों, 160 से लेकर 180 रन के बीच में यहां पर बनता हुआ दिख सकता है और यहां पर आप लोगों को इजीली छह से लेकर आठ विकेट तक टीम के गिरते हुए दिख सकते हैं। और पेसर और स्पिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को एक बैलेंस पिच दिखेगी। क्लियर है? अब दोनों टीमों के दोस्तों प्लेइंग 11 को देख लीजिए।
प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो यहां पर इंग्लैंड के टीम पर आप लोगों को जॉस बटलर और जॉनी बेयरस्टो ओपन करते हुए दिखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे डेविड मलान आते हैं, फिर हैरी ब्रूक आएंगे, फिर ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे लियाम लिविंगस्टन, मोइन अली और सैम करन आते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को बॉलिंग वाले सेक्शन पे Adil Rashid, Chris Jordan, Luke Wood और गस एटकिंसन दिखेंगे। वहीं दोस्तों बात करूं न्यूजीलैंड की प्लेइंग 11 की, तो यहां पर आप लोगों को डिवॉन कॉनवे और फिन एलन ओपन करते हुए दिखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे टिम सिफर्ट आते हैं, उसके बाद मार्क चैपमैन आएंगे, उसके बाद ऑलराउंडर वाले सेक्शन से डेरी मिशेल आते हैं, फिर ग्लेन फिलिप्स आते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को मिशेल सेंटनर दिखेंगे ऑलराउंडर वाले सेक्शन से, और बॉलिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो Tim Southee, Ish Sodhi, Lockie Ferguson और मैट हेनरी आप लोगों को दिखेंगे। ये दोनों टीमों की प्लेइंग 11 रहने वाली है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, और ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, अगर आप लोग इस मैच पे ओपिनियन करके बहुत अच्छा खासा अमाउंट विन करना चाहते हो तो आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे आप लोगों को ट्रेडेक्स ऐप का लिंक मिलेगा। दोस्तों ट्रेडेक्स एक ओपिनियन ऐप है जहां पर आप लोगों ने टीम नहीं बनाना है, बल्कि यहां पर आप लोगों ने ओपिनियन देना है और आप लोग यहां पर ओपिनियन दोगे यस और नो पे। सबसे शानदार अगर आप लोग मुझसे पूछोगे कि कोई ऐप है ओपिनियन से रिलेटेड मार्केट में, तो ट्रेडेक्स ऐप है दोस्तों। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे आप सभी लोगों को इस ऐप का लिंक मिलेगा। जैसे आज का इस मैच है, यहां पर आप लोगों को कुछ क्वेश्चन ऐसे दिखेंगे कि New Zealand to win against England, क्या न्यूजीलैंड इंग्लैंड के अगेंस्ट विन करेगी? मुझे लगता है कि इंग्लैंड इस मैच को विन करेगी, इसीलिए यहां पर मैं क्या करने वाला हूं, नो करने वाला हूं। England to win against New Zealand, yes, मुझे लगता है कि इंग्लैंड जीतेगी। थर्ड क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, टोटल रन 330 और more in England versus New Zealand match. मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, अगर आप लोग पिच का एवरेज स्कोर देखोगे तो यहां पर मैंने आप लोगों को बताया 160 प्लस रन बनेंगे, तो इस हिसाब से दोस्तों यहां पर 330 प्लस रन इजीली बन सकते हैं। तो इस साइड वाले ट्रेड को आप लोग यस कर सकते हो। बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों, आप लोगों ने बस वीडियो को पूरा देखा हुआ हो ना तो इन क्वेश्चंस के आंसर्स भी आप लोग इजीली सॉल्व कर दोगे। बाकी टेलीग्राम ग्रुप पे भी मैं आप सभी लोगों को इन क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगा, मेरे आंसर्स क्या है। तो जैसे कि यहां पर मैंने इंग्लैंड के लिए ट्रेड किया है, मुझे लगता है कि इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी, इसीलिए यहां पर मैंने New Zealand to win against England को नो किया है। क्लियर? तो आप सभी लोग भी इस तरह से यहां पर ट्रेड ले सकते हो इजीली। कुछ नहीं करना है, बस यहां पर नो करना है, उसके बाद जितना अमाउंट का आप लोगों ने लेना है अमाउंट डाल के आप लोगों ने बाय नो कर देना है। क्लियर है? बहुत ही सिंपल सा है। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जाकर आप सभी लोग इस ऐप को पक्का से डाउनलोड कीजिएगा। दोस्तों, अगर आप लोग मेरे दिए गए लिंक के थ्रू इस ऐप को डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे। पहला बेनिफिट्स क्या मिलेगा दोस्तों, आप लोगों को दस रुपए का इंस्टेंट कैश मिलेगा। इंस्टेंट कैश, रियल कैश है ये, ठीक है। प्लस जब आप लोग ऐप को डाउनलोड कर रहे होंगे ना तो इस कोड को यूज कर लेना GET20। इस कोड को यूज करते ही आप लोगों को दस के जगह बीस रुपए मिलेंगे अगर आप लोगों ने मेरे लिंक को यूज किया होगा। प्लस जब वॉलेट पे आप लोग मनी ऐड कर रहे होंगे ना तो उस टाइम पे आप लोग क्या कीजिएगा, अगर आप लोग यहां पर अपने वॉलेट पे हंड्रेड प्लस रुपीज ऐड करते हो और अगर आप लोग इस कोड को यूज कर लेते हो फ्रीडम कोड को, क्लियर, तो आप लोगों को यहां पर दो हजार रुपए का प्रमोशनल कैश मिलेगा और ये सिर्फ मेरे लिंक के थ्रू मिलेगा दोस्तों, क्लियर। बाकी दोस्तों यहां पर कुछ वर्चुअल ट्रेड्स भी होते हैं। एक आप लोगों को ये एक वर्चुअल इवेंट दिखेगा, ठीक है, मतलब ये श्योर शॉट विन इवेंट है। क्यों मालूम है? क्योंकि जैसे ही आप लोगों को ये इवेंट दिखेगा और अगर आप लोग यहां पर यस के शेयर खरीद लेते हो, सौ शेयर आप लोगों को ये चार रुपए में मिलेंगे और जैसे ही आप लोग खरीदोगे और आप लोग बेचने जाओगे ना, ये शेयर ऑटोमेटिकली पांच रुपए के बिक जाएंगे आप लोगों के। सिंपल, क्योंकि आप लोगों ने मेरे लिंक को यूज किया है ना, सीधा सौ रुपए का यहां पर आप लोगों को इंस्टेंट बोनस है, बीस रुपए का इंस्टेंट बोनस यहां पर है आप लोगों को, और यहां पर दो हजार रुपए का प्रमोशनल कैश बोनस है। तो सभी बोनस को यूज कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे आप लोगों को इस ऐप का लिंक मिलेगा और इस ऐप से बेहतरीन ऐप मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को इस पूरे मार्केट पे मिलने वाला है, क्योंकि ये ऐप दोस्तों लिमिटेड क्रिकेट तक ही नहीं है। अगर आप लोगों को किसी भी फील्ड की नॉलेज हो, चाहे मैं बात करूं पॉलिटिक्स की, चाहे मैं बात करूं बाकी स्पोर्ट्स की, चाहे मैं बात करूं शेयर मार्केट की, चाहे मैं बात करूं क्रिप्टो करेंसी की, फाइनेंस की, लेटेस्ट न्यूज की, पॉलिटिकल न्यूज की, हर चीज से रिलेटेड आप लोग अपनी ओपिनियन यहां पर देकर बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे लिंक है, लिंक के थ्रू आपको पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट बात, Telegram ग्रुप का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे। अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो तुरंत लिंक को क्लिक करके Telegram को डाउनलोड करके ग्रुप को पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लियर? चलिए अब सेक्शन वाइज एनालिसिस स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं विकेट कीपिंग वाले सेक्शन को। विकेट कीपिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड के विकेट कीपर वाले सेक्शन पे आप लोगों को जॉस बटलर और जॉनी बेयरस्टो दिखते हैं। जॉस बटलर को देखोगे तो रिसेंट फॉर्म 80 रन, 26 रन, 67 रन यहां पर फ्लॉप रहे हैं, यहां पर 40 रन। बाकी वेन्यू पे दोस्तों आज तक तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच हुए हैं, तीनों T twenty international match Jos Buttler ने इस वेन्यू पे खेला हुआ है।
दो परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है इस वेन्यू पे, बट हेड टू हेड का रिकॉर्ड अच्छा है, 12 मैच में 39 के एवरेज से खेले हैं, बेस्ट स्कोर 73 का है। अभी रिसेंटली द 100 मैन सीरीज भी खेलकर आ रहे हैं और उस पर भी जबरदस्त परफॉर्म कर रहे थे। तो एक मस्ट पिक इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे दोस्तों आप लोगों के लिए जॉस बटलर। हाँ, काफी लोग जॉस बटलर को सीवीसी भी रख रहे होंगे, बट दोस्तों अगर आप लोग इनका वेन्यू रिकॉर्ड देखोगे ना तो सीवीसी रखना थोड़ा सा डाउटफुल रह सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों आप लोगों को यहां पर जॉस बटलर के साथ ओपनिंग करते हुए जॉनी बेयरस्टो दिखेंगे। जॉनी बेयरस्टो को देखो तो एक रन, तेरह रन, फिर नब्बे रन, फिर तीस रन, फिर सत्ताईस रन। यहां देखो दोस्तों 66 मैचेस पे 27 का इनका एवरेज है। हेड टू हेड परफॉर्मेंस सही नहीं है, 10 मैच में सिर्फ 19 का एवरेज है और वेन्यू पे भी दो मैच में सिर्फ 21 का ही एवरेज है। तो हेड टू हेड परफॉर्मेंस और वेन्यू परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं है। स्मॉल लीग के लिए उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं रहेंगे, बट मेगा ग्रैंड लीग पे एज अ पंट पिक आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ओपन करने आते हैं, ताबड़तोड़ बैटिंग खेलते हैं, अगर थोड़ा सा भी टिक गए तो अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। अब आ जाओ दोस्तों अपने बैटिंग वाले सेक्शन पे। बैटिंग वाले सेक्शन पे दोस्तों आप लोगों को यहां पर डेविड मलान दिखेंगे और हैरी ब्रूक दिखेंगे। डेविड मलान को अगर आप लोग देखोगे ना, हेड टू हेड परफॉर्मेंस देखो जरा, आठ मैच पे साठ का इनका एवरेज है, hundred plus not out innings इन्होंने अगेंस्ट न्यूजीलैंड ही खेली थी और पचास तीन बार बना चुके हैं और सेंचुरी एक बार बना चुके हैं। इसका मतलब क्या है, डेविड मलान को अगेंस्ट न्यूजीलैंड खेलना पसंद है। रिसेंटली भी लास्ट मैच में 53 रन की पारी खेल रहे, खेलकर आ रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट पिक होंगे दोस्तों, मेरे हिसाब से एक must important pick David Malan भी रहते हैं। हैरी ब्रुक की अगर मैं बात करूं तो इनका फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है, सेकंड डाउन पोजीशन पे खेलने आएंगे, 18, 8, 4, 20 कुछ खास किया नहीं है। 20 मैच में 26 का ही इनका एवरेज है। बाकी हेड टू हेड भी एक मैच खेला है जिसपे सात का इनका एवरेज है। हैरी ब्रुक को मैं दोस्तों अपनी टीम पे ड्रॉप करके चलने वाला हूं। बात करूं दोस्तों ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे, तो ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे आप लोगों को लियाम लिविंगस्टन दिखेंगे। थर्ड डाउन पोजीशन पे खेलने आते हैं, उनतीस मैच खेल चुके हैं जिसमें 22 का इनका एवरेज है, 15 विकेट है इनके पास। हेड टू हेड दोस्तों दो मैच खेले हैं, 18 का एवरेज है और दो विकेट भी है इनके पास। क्लियर। बाकी रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो यहां एक बार तीन विकेट निकाले थे, उसके बाद यहां फ्लॉप रहे हैं, यहां फ्लॉप रहे हैं, यहां फ्लॉप रहे हैं और यहां पर भी फ्लॉप रहे हैं। जनरली उतने अच्छे टच पे नहीं है लियाम लिविंगस्टन अभी के टाइम पे, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी बात करूं दोस्तों मोइन अली की, तो मोइन अली को देखो तो यहां भी, ये भी यहां पर फ्लॉप रहे हैं, यहां पर 19 रन और बॉलिंग नहीं किया, यहां पर 8 रन और एक विकेट, यहां पे 15 रन और एक विकेट, यहां पर ठीक परफॉर्मेंस था, यहां भी फ्लॉप रहे हैं। क्लियर। बाकी हेड टू हेड परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, अगर आप लोग देखोगे चार मैच खेले हैं, 46 का इनका एवरेज है, एक विकेट इन्होंने निकाला है। तो आप लोग क्या कीजिएगा मालूम है, आप लोग ना लियाम लिविंगस्टन और मोइन अली में से टीम पर किसी एक को ही लेकर चलिएगा, ठीक है। इन दोनों को लेने की जरूरत नहीं है, इन दोनों में से किसी एक को आप लोग पिक कर सकते हो टीम पर। क्यों? क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है अगर आप लोग देख रहे होंगे, बट हाँ दोनों में से एक चल सकता है क्योंकि पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। थर्ड डाउन और फोर्थ डाउन पोजीशन में से 90% ऑफ़ टाइम एक ना एक प्लेयर आप लोगों को मेगा ग्रैंड लीग पे दिखी जाता है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। क्लियर? ओके, बाकी बात करूं दोस्तों ऑलराउंडर वाले सेक्शन से दूसरे प्लेयर जो हैं, यहां पर आप लोगों को सैम करन दिखेंगे। ये इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है, क्यों? क्योंकि ये ओपन और डेथ पे बॉलिंग करता हुआ दिखेगा आप लोगों को। हंड्रेड मैन सीरीज पे खास परफॉर्मेंस नहीं था सैम करन का, ठीक है ना, उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दिया सैम करन ने। अगर रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे, हेड टू हेड देखोगे तो छह मैच पे तेरह का इनका एवरेज है, आठ विकेट है। बाकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पे अड़तीस मैच पे ग्यारह का इनका एवरेज और फोर्टी टू विकेट्स है। क्योंकि दोस्तों ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, टीम पर आप लोग पिक करके चलिएगा। बाकी अब आ जाओ दोस्तों अपने बॉलिंग वाले सेक्शन पे। बॉलिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप लोगों को आदिल राशिद दिखेंगे। वेन्यू पे दोस्तों आदिल राशिद ने एक मैच खेला है और तीन विकेट निकाला है। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। आदिल राशिद दोस्तों इस वेन्यू पे एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, स्पेशली अगर इंग्लैंड की टीम सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है ना, तो उस कंडीशन पे एक काफी इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है आदिल राशिद। बाकी क्रिस जॉर्डन दोस्तों, अगर आप लोग बात करो क्रिस जॉर्डन की ना, तो क्रिस जॉर्डन को अगर आप लोग देखोगे तो क्रिस जॉर्डन का रीसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा है। द हंड्रेड मैन सीरीज पे क्रिस जॉर्डन ने जो बॉलिंग कराई थी वो बहुत ही जबरदस्त थी, ठीक है। डेथ पे बॉलिंग करने आएगा टीम के लिए, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी हेड टू हेड भी नौ मैच पे नौ विकेट निकाले हैं उसने। बाकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर देखोगे तो सत्तासी मैच पे छियानवे विकेट है। रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, क्रिस जॉर्डन को पिक करके चलिएगा। आदिल राशिद दोस्तों एक लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर दिखेगा आप लोगों को, इस बात को ध्यान रखिएगा। बट आप लोगों के लिए एक पंट पिक बन सकता है, स्पेशली मेगा ग्रैंड लीग पे, इस बात को नोट डाउन करके रखिएगा। इसी वेन्यू पे उसने एक मैच पे तीन विकेट निकाल रखे हैं। ओके, अब आ जाओ दोस्तों बाकी बॉलर्स को अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर आप लोगों को ल्यूक वुड दिखेंगे। ल्यूक वुड का परफॉर्मेंस अच्छा रहता है दोस्तों, डेथ पे बॉलिंग करते हैं, विकेट निकाल लेते हैं। एक मैच में तीन विकेट और एक मैच में विकेटलेस गए हैं। एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, स्पेशली अगर इंग्लैंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो ल्यूक वुड काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं। बाकी बात करूं दोस्तों यहां पर गस एटकिंसन की, तो ये इनका पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच होने वाला है। डोमेस्टिक मैच में अभी हंड्रेड मैन सीरीज पे आप लोगों ने इन्हें खेलते हुए देखा था, परफॉर्मेंस ठीक था दोस्तों, 43 मैचेस पे 56 विकेट है। मेगा ग्रैंड लीग पे ट्राई करना होगा as a low selection percentage player. अगर इंग्लैंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। अब आ जाओ दोस्तों अपने न्यूजीलैंड के बैटिंग लाइनअप। न्यूजीलैंड के बैटिंग लाइनअप पे आप लोगों को विकेट कीपिंग वाले सेक्शन पे दिखते हैं डिवॉन कॉनवे और टिम सिफर्ट। डिवॉन कॉनवे की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो 25, 59, 42, 11 और 1। हेड टू हेड दो मैचेस खेले हैं जिसमें 24 का एवरेज है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पे 38 मैच में 45 का एवरेज है। अच्छे प्लेयर है दोस्तों, टीम पर मेरे हिसाब से आप लोगों को पिक करके चलना चाहिए। टिम सिफर्ट, इस प्लेयर को दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छे निक पे है दोस्तों टिम सिफर्ट अभी के टाइम पे। सिलेक्शन परसेंटेज लो दिखेगा आप लोगों को, बट मेरे हिसाब से आज के इस मैच का सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। रिसेंट परफॉर्मेंस 79, 88, 55 यहां पर फ्लॉप रहा है, बट रिसेंट फॉर्म अच्छा है, इस बात को ध्यान रखिएगा। पक्का से टिम सीफर्ट को आप लोग ट्राई कीजिएगा अपने टीम पर। बाकी दोस्तों अगर आप लोग बैटिंग वाले सेक्शन को देखोगे तो फिन एलन फिन एलन का परफॉर्मेंस 100 मैन सीरीज पे सही नहीं था। बाकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पे भी देखोगे तो कुछ खास इन्होंने नहीं किया है। बाकी 28 मैच में 22 का एवरेज है, हेड टू हेड एक मैच खेला है जिसपे इन्होंने 16 रन बनाए थे। फिन एलन को मैं ड्रॉप करके चलूंगा। मार्क चैपमैन दोस्तों दूसरा लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर जो कि गेम चेंजर बन सकता है। रिसेंट फॉर्म 71, 104, 15 फ्लॉप, 63, 51, पांच मैच में दोस्तों चार मैच में मार्क चैपमैन की बैटिंग देखो आप लोग, दो हेड टू हेड मैच में 57 का एवरेज है, क्लियर। 55 मैच में 30 का एवरेज आ गया, बट रिसेंट परफॉर्मेंस देखो। वाइस कैप्टन का एक मेगा ग्रैंड लीग का लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर अगर देख रहे हो ना मार्क चैपमैन, वो पोटेंशियल रखता है, इस बात को नोट डाउन करके रखिएगा। जबरदस्त फॉर्म पे है दोस्तों बंदा। ओके, बाकी बात करूं दोस्तों बैटिंग वाले सेक्शन पे ग्लैन फिलिप दिखेंगे, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, 12 फिर चौवन सत्रह पांच दो, फोर डाउन पोजीशन पे एज अ फिनिशर खेलने आएंगे, उतने इंपॉर्टेंट नहीं लगते हैं मुझे, मैं अपने टीम पर ड्रॉप करके ही चलूंगा ग्लेन फिलिप की। बाकी बात करूं दोस्तों ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे तो मुझे यहां पर डेरी मिशेल और मार्क मिशेल सेंटनर दिखते हैं। डेरी मिशेल का परफॉर्मेंस अगर आप लोग लास्ट के पांच मैच पे देखोगे तो पांचों मैच में फ्लॉप ही रहे हैं, क्लियर। इसीलिए डेरी मिशेल को दोस्तों मैं ड्रॉप करके चलूंगा, रिसेंट परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, बॉलिंग कर नहीं रहे हैं इसलिए उतने इंपॉर्टेंट मुझे लगते नहीं है। बाकी मिशेल सेंटनर दोस्तों यहां पर एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। हेड टू हेड 11 मैच में वैसे भी ये 17 विकेट निकाल चुके हैं, एक इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं और मिशेल भी वाइस कैप्टन और कैप्टन के एक अच्छे कंटेंडर रहते हैं इस मैच पे, ध्यान दीजिएगा इनके परफॉर्मेंस को। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो टिम साउदी अच्छे बॉलर है दोस्तों, विकेट टेकर है, लगभग हर मैच में विकेट्स निकालते हैं, देख रहे हो ना आप, यहां पर फ्लॉप रहे हैं बस। बाकी 14 मैच में हेड टू हेड 14 विकेट है, एक मस्ट पिक बॉलर रहते हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं। इस शोडी की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, ठीक है। बाकी 10 मैच में 10 विकेट है, डाउटफुल है, मेगा ग्रैंड लीग पे ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग पे लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन पे आप लोगों को लॉकी फर्गूसन दिखेंगे और साथ में दिखेंगे मैट हेनरी। लॉकी फर्गूसन को अगर आप लोग देखोगे तो यहां देखो दो विकेट, दो विकेट, फिर लास्ट के दो मैच से विकेटलेस गए हैं। 31 मैच में 43 विकेट है, हेड टू हेड चार मैच में इनके पास दोस्तों छह विकेट है। एक इंपॉर्टेंट बॉलर रहेंगे, स्पेशली अगर न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट इनिंग से बॉलिंग करने आती है तो सुपर इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी मैट हेनरी की अगर मैं बात करूं तो मेगा ग्रैंड लीग अगर खेल रहे हो ना तो मैट हेनरी को पक्का से ट्राई कीजिएगा दोस्तों। लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर, ग्यारह मैच में तेरह विकेट निकाल चुका है, रिसेंट परफॉर्मेंस तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट अच्छा है। वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड है नहीं, बट यहां पर पेसर को क्योंकि ठीक ठाक एडवांटेज है तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है। बाकी अभी के टाइम पे दोस्तों जो मेरी टीम है उस टीम को देख लीजिए।
यहां पर मैंने जॉस बटलर, डिवॉन कॉनवे और Tim Seifert, Tim Seifert low selection percentage पहला प्लेयर मेरा। बाकी यहां पर डेविड मलान और Mark Chapman second low selection percentage player. बाकी लियाम लिविंगस्टन और लियाम लिविंगस्टन और मोइन अली दोनों में से किसी भी एक को ट्राई कर सकता हूं। हो सकता है दोस्तों यहां पर, क्यों? क्योंकि डिवॉन कॉनवे पहले बॉलिंग करने, बैटिंग करने आते हैं ना, तो यहां पर मोइन अली से भी टीम बॉलिंग करा सकती है लेफ्ट हैंडेड के सामने, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसीलिए ये दोनों मेरे डिफरेंशियल पिक रहने वाले हैं। बाकी सेंटर मेरे मस्ट पिक प्लेयर है, सैम करन मेरे इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन पे टिम साउदी है, लॉकी फर्गूसन है और क्रिस जॉर्डन मेरे इंपॉर्टेंट पिक है अभी के टाइम पे। क्लियर? इस मैच का कैप्टन और वाइस कैप्टन का कंटेंडर अगर आप लोग मुझसे पूछते हो तो दोस्तों देखो, वाइस कैप्टन का कंटेंडर मैं आप लोगों को बता देता हूं। वाइस कैप्टन का कंटेंडर सेंटनर और चैंपमैन, मतलब मेगा ग्रैंड लीग के लिए चैंपमैन को ट्राई कीजिएगा। वैसे अगर आप लोग स्मॉल लीग के लिए ट्राई कर रहे हो तो मोस्टली लोग सैम करन को ट्राई करेंगे, यहां से जॉस बटलर को ट्राई करेंगे और डिवॉन कॉनवे को ट्राई करेंगे। मतलब मैं आप लोगों को एकदम अगर लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर्स पे बताऊं तो मेरे हिसाब से चैंपमैन बहुत अच्छे फॉर्म पे है, उन्हें ट्राई किया जा सकता है। बाकी जो भी टीम पहले बॉलिंग करने आती है उनके डेथ के बॉलर्स हो गए, जैसे क्रिस जॉर्डन हो गया, टिम साउदी हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट पिक रह सकते हैं। क्लियर? बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग पे आप सभी लोगों को ट्रेडेक्स ऐप के बारे में बताया था। तो दोस्तों अगर आप लोग इस ऐप को डाउनलोड करते हो और अपने फ्रेंड के साथ इस ऐप को शेयर करते हो, लिंक को शेयर करते हो, तो आप लोगों को हर लाइफ टाइम तक अपने फ्रेंड्स का 25% रेफरल इनकम भी मिलता है। तो बहुत अच्छा ऑफर है दोस्तों, इसीलिए आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन से इस ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस खेल में आदत लगना और आर्थिक जोखिम संभव है, तो सभी लोग जिम्मेदारी से खेलें। धन्यवाद दोस्तों।